गाइस मेरा ऑपरेशन हो गया है और हर हर महादेव। गुड इवनिंग गाइस, kaise ho आप सब? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। सो गाइस मैं जा रही हूँ हॉस्पिटल, आर्या को लेके जा रही हूँ आज, क्योंकि वहाँ अभी पतिदेव नहीं आए हैं और मुझे नहीं, दीदी वाले बॉटल में दो, जल्दी दो थोड़ा।
ये बोतल में दे दूँ? दीदी? हाँ, मिल गई, मिल गई।
ये जो पैर में विवाद हुआ है ना, उसी का ऑपरेशन होगा, तो
ठीक से नहीं उठा रही। अरे फोन रख रही हूँ।
उसी, उसी के लिए जा रहे हैं। मैं और आर्या रेडी हो गए हैं।
गेम नहीं खेलना।
आरव को छोड़ के जा रही हूँ, सोच रही थी मौसी के घर छोड़ दूँ, लेकिन आरव बोला मुझे यहीं पे छोड़ दो, तो दोनों जन जा रहे हैं। पर्स ले लो मेरा और एक कैरी बैग ले लो, उसमें पानी भर, पानी ले लो। चलो एक दुपट्टा दे दो मुझे, वही दुपट्टा दे दो, ब्लैक, ये ब्लैक, वो blue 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 blue, हाँ यही दे दो, हल्का है। अब गर्मी पड़ने लगी ना, हल्का ही चाहिए। पैदल से चलोगी कि गाड़ी से चलोगी?
किसी से भी चलो।
पैदल चलो। पैदल के नाम से आ रहा है कि सिट्टी पिट्टी गुम हो जाती है। देखो बोली थी टिफिन देने के लिए,
मैं भूल गई, मैं वो सब्जी काटने लगी थी ना।
लाइक चलो ले लो, भर गया।
ये
हाँ घर से बाहर नहीं जाना।
धुआं हो गया अंदर से।
हाँ ठीक है, तो चलिए बने रहिए। जितना समझाए हूँ उतना समझ के रखो।
लड़के को छेड़ती है फिर शर्म नहीं आती।
चल।
ऐसे।
सो गाइज मैं और आर्या आए हैं हॉस्पिटल और डॉक्टर साढ़े सात बजे आएँगे। हम लोग साढ़े पाँच बजे तक आए हैं, तो अभी दो घंटे में यहाँ डॉक्टर आएँगे। तो पतिदेव बोले चलिए आओ, तो अब मैं जा रही हूँ घर पे। पतिदेव बाहर खड़े हैं हॉस्पिटल के, फिर शाम को साढ़े सात बजे फिर से मैं वापस आऊँगी। तो यहाँ पे देखिए आर्य आरो सबके लिए डोज मतलब पानी पूरी आया था, तो मैंने भी थोड़ा सा पानी पूरी खा लिया जाते जाते। अब मैं जा रही हूँ हॉस्पिटल और यहाँ पे लोग खाएँगे। और ये देखिए यहाँ पे डॉक्टर अभी तक नहीं आए हैं, वेट कर रही हूँ डॉक्टर का। पतिदेव पीछे खड़े हैं, वो स्माइल कर रहे हैं देख के। कुछ भी हो जाए वीडियो बनाना बंद नहीं होगा, वही सोच के स्माइल कर रहे हैं। और मैं तो टेंशन में आ गई हूँ, कैसे क्या होगा। डॉक्टर आ गए हैं। डॉक्टर ने बोल दिया ना कि दवाई से नहीं ठीक होगा, इसको ऑपरेशन करवाना ही पड़ेगा। तो पतिदेव बोले कि आज ही करवा देता हूँ, तो वही टेंशन में हूँ।
मिला?
सो गाइस यहाँ पे मैं आके लेट गई हूँ धीरे से। मिलती हूँ मैं आप लोगों से सुबह में, क्योंकि बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, बहुत तकलीफ़ हो रही है। तो मैं तीत की दवाई ले ली हूँ, मैं सोच रही हूँ सो जाऊँ। तो चलो मिलती हूँ, good night. Har Har Mahadev, good morning guys, kaise ho आप सब? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। सो गाइस मेरा ऑपरेशन हो गया है और रात भर इतना ज़्यादा दर्द हुआ ना कि पूछो मत, अभी भी दर्द हो रहा है। नींद तो इतना आ रहा है लेकिन नींद ही नहीं, मतलब आँख आँख बंद कर रही हूँ तो नींद नहीं आ रही है। डॉक्टर ने इतना दूर काट के निकाला है, पूरा पूरा ख़राब हो गया था, वो ला के दिखाए हम लोगों को, जो अंदर से निकला था पूरा एकदम कट हो गया था। और उसको जांच के लिए भी देना है कि क्यों ऐसा हुआ है, ताकि उसकी दवाई हो सके, फिर आगे से ऐसा ना हो, इसलिए उसको जांच के लिए भी दिया गया है। तो अभी कल हम लोग जब आ रहे थे तो बंद हो गया था, वो क्या बोलते हैं उसको, जो भी बोलते हैं, वो बंद हो गया था, क्योंकि हम लोग दस, साढ़े दस बजे आए थे। आठ, साढ़े आठ बजे का मैं ऑपरेशन थिएटर में गई थी, उसको निकालते निकालते मुझे सवा मतलब दस बज गया बाहर निकलते निकलते। तो इतना ज़्यादा था कि पूछो मत। डॉक्टर ने कहा कुछ होगा तो फिर आना, वैसे रहेगा नहीं कुछ। मैंने कहा अभी छोड़ के ही रखें क्या, इतना ज़्यादा दर्द हो रहा था, इतना रो रही थी मैं ना कि पूछो मत। सुन की सुई लगाने के बाद भी जब अंदर से निकाल रहे थे ना तो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो रही थी मुझे, मैं चिल्ला भी रही थी। एक मिनट दिखाती हूँ कहाँ पे हुआ है ये। ये देखिए यही है, वहाँ पे ना पूरा पट्टी वट्टी लगा है। और दो दिन नहाने के लिए मना किया है डॉक्टर ने, तो दो दिन नहीं नहाऊंगी। कल सिवा हुआ, अब रात को ग्यारह, साढ़े ग्यारह बजे गए थे यहाँ से। मेरा तो इतना दर्द हो रहा था कि मैं एकदम हालत मेरी ख़राब थी। तो चलिए अभी भी टपक रहा है। मैं उसको ना रात भर पकड़ के सोई थी, मुझे बड़ा अंकुश लग रहा है। और दूसरी बात ना, मैं, मैं, मैं डर रही थी दुख न जाए। आरो आर्या नीचे सोए थे फिर भी मुझे डर लग रहा था, इसलिए मैं उसको पकड़ के सोई थी रात भर कि बच्चे अगर ऊपर आए। आरो क्या करता है ना, कहीं भी सुला दो आके मेरे पास ही सोता है, तो इसलिए मैं उसको पकड़ के सोई थी कि आरो आएगा तो उससे दुख न जाए गलती से। ठीक है, तो चलिए यही है आज का ब्लॉग। अभी नेहा सूरज भी आ रहे होंगे, फ़ोन किए थे मुझे देखने। तो मिलती हूँ मैं आप लोगों से नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, see you soon, love you guys, thank you for watching, bye bye.